तो आज के समय में लगभग सभी लोगों के पास PAN Card है, लेकिन उनमें से ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जिन्हें PAN Card की सही जानकारी होती है और सही जानकारी ना होने के कारण उनके PAN Card का मिसयूज़ होने लगता है, जो बाद में उनके लिए बड़ी समस्या बन जाती है। तो ऐसे में अगर आपके पास PAN Card है तो इस video को देखना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ताकि आप ना सिर्फ अपने PAN Card का गलत यूज़ होने से बचा सके, साथ ही आप PAN Card से होने वाले फ़ायदों का लाभ भी उठा पाए। और साथ ही अगर आपने अभी तक PAN Card नहीं बनवाया है तो ऐसे में आपको ये बात पता चलेगी कि आखिर PAN Card बनवाना क्यों ज़रूरी है। तो ऐसे में अगर आपके पास PAN Card है तब भी आप इस video को देखिए, या फिर आपके पास PAN Card नहीं है तब भी ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं आज के इस video को। तो सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि आखिर PAN Card होता क्या है। तो दोस्तों, PAN Card की बात करें तो इसका full form permanent account number होता है, जो कि आपके एटीएम कार्ड और डेबिट कार्ड के साइज़ का होता है, जिसमें आपके डिटेल्स जैसे कि आपका नाम, पिता का नाम, जन्म की तारीख, आपका सिग्नेचर और आपके फ़ोटो, सभी चीज़ें छपी हुई होती है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, PAN Card में टेन डिजिट का अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर होता है और इसी टेन डिजिट के अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर को एंटर करके आपकी सारी फाइनेंशियल हिस्ट्री निकाली जा सकती है। और यह PAN card income tax department के द्वारा उन लोगों के लिए जारी किया जाता है जो कि इसके लिए अप्लाई करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि आखिर PAN Card को जारी क्यों किया जाता है और इस कार्ड को जारी करने के पीछे का क्या कारण है और इससे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट या फिर सरकार को क्या फ़ायदा है। तो दोस्तों, जिस तरह आइडेंटिटी कार्ड यानी कि पहचान पत्र के जरिए लोगों की पहचान की जाती है, यानी कि व्यक्ति का नाम क्या है, वह इंडिया के किस कोने का निवासी है, इन सभी चीज़ों की जानकारी हमें आइडेंटिटी कार्ड से मिलती है। ठीक उसी तरह PAN Card के जरिए लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन का पता लगाया जा सकता है, यानी कि व्यक्ति का PAN Card हर उस जगह लिंक रहता है जहां पैसों का लेन देन होता है, जैसे कि आपका बैंक अकाउंट। जिस कारण से PAN Card के जरिए व्यक्ति की सभी फाइनेंशियल हिस्ट्री, जैसे कि व्यक्ति की कमाई के कितने सोर्सेस है, व्यक्ति कितना कमाता है, कितना खर्च करता है, उस पर कितना कर्जा है, इन सभी चीज़ों की जानकारी मिलती है। और इस तरह व्यक्ति अगर इनकम टैक्स पेइंग कैटेगरी में आता है तो उस पर इनकम टैक्स लगाया जाता है। तो कुछ इस तरह से यह PAN Card वर्क करता है, जिसका मेन मकसद बस इतना है कि यहाँ से व्यक्ति की सारी फाइनेंशियल हिस्ट्री का रिकॉर्ड गवर्नमेंट तक पहुँचाया जा सके और इसके आधार पर व्यक्ति पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा टैक्स लगाया जा सके अगर वह व्यक्ति टैक्स स्लैब की लिस्ट में आता है।
तो दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि Pan Card जारी क्यों किया जाता है और इसमें सरकार का क्या बेनिफिट है। और साथ ही साथ अब आप यह सोच रहे होंगे कि Pan Card बनवाने से तो गवर्नमेंट का फ़ायदा है, इसमें हमारा क्या फ़ायदा है, हम लोग Pan Card क्यों बनवाएं। तो दोस्तों, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि आज के टाइम में Pan Card बनवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है और इसके कई सारे बेनिफिट्स भी हैं। इनके बारे में हम लोग वीडियो में आगे जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि आखिर Pan Card बनवाना क्यों ज़रूरी है और इसका कहाँ कहाँ ज़रूरत पड़ता है। Pan Card में फ़ोटो, नाम और सिग्नेचर होता है, इसलिए इसे पहचान पत्र के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर दो, इसका प्रमुख उपयोग इनकम टैक्स भरने के लिए होता है। बिना Pan Card के आपको टैक्स में ज़्यादा भुगतान करना पड़ सकता है, यानी कि Pan Card के यूनिक नंबर की मदद से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा व्यक्ति का फाइनेंशियल हिस्ट्री निकाला जाता है और यह चेक किया जाता है कि क्या वह व्यक्ति इनकम टैक्स के लिए एलिजिबल है, क्या उसको इनकम टैक्स भरना है, और अगर वह व्यक्ति इनकम टैक्स के दायरे में आता है तब उस पर इनकम टैक्स लगाया जाता है। नंबर तीन, ये सिर्फ टैक्स भरने के लिए नहीं बल्कि किसी भी ज़्यादा मूल्य के ट्रांजैक्शन के लिए भी ज़रूरी होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप पाँच लाख रुपए से ज़्यादा की ज्वेलरी खरीदते हैं तो वहाँ आपको Pan Card देना ज़रूरी होता है, और साथ ही अगर आप जॉब करते हैं तो वहाँ पे आपको Pan Card की ज़रूरत पड़ती है। नंबर चार, आजकल सभी बैंकों में खाता खोलने के लिए Pan Card की डिमांड की जाती है और अगर आप बैंक के जरिए क्रेडिट कार्ड लेने के सोच रहे हैं तब तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसके बिना तो आपको क्रेडिट कार्ड मिल ही नहीं सकता है। जी हाँ, अगर आप घर बनवाने के लिए प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं या फिर सेल कर रहे हैं तो ऐसे में आपको Pan Card की ज़रूरत पड़ेगी। और साथ ही साथ अगर आप व्हीकल्स खरीद रहे हैं, अगर आप फोर व्हीलर खरीद रहे हैं, वहाँ भी आपको Pan Card की डिमांड की जाती है। नंबर सात, और अगर आप एनआरआई हैं तो आप Pan Card की मदद से आसानी से प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं और इस देश में अपना बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। और इन सभी के अलावा सिक्योरिटी में निवेश करते समय या पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा के ट्रांजैक्शन पर इंश्योरेंस प्रीमियम के लिए लोन लेने वक्त, एफडी करवाने पर, कैश डिपॉजिट, शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट आदि के समय भी Pan Card की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आप देख ही सकते हैं कि Pan Card के बिना आपका कोई भी वर्क नहीं हो सकता है। आपको छोटे से छोटे वर्क के लिए भी Pan Card की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में अगर आपने अभी तक Pan Card नहीं बनवाया है तो आपके लिए Pan Card बनवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो लेकिन इन सब के अलावा Pan Card के बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं और इन बेनिफिट्स को जानना भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर एक, सिविल स्कोर जान सकते हैं। जी हाँ, आप Pan Card का यूज़ करके अपनी सिविल स्कोर की हिस्ट्री निकाल सकते हैं। नंबर दो, लोन की जानकारी मिल सकती है। जी हाँ, Pan Card का यूज़ करके आप यह भी जान सकते हैं कि आपने कब कब और कितने रुपये तक का लोन लिया है और उसका भुगतान आपने कितने समय में किया है। नंबर तीन, टैक्स की जानकारी, आपने टैक्स भरा है या फिर नहीं, हम टैक्स के दायरे में आते भी हैं या फिर नहीं, इन सभी चीज़ों की जानकारी भी हमें इस Pan Card के ज़रिए मिल जाती है।
तो दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि Pan Card कितना ज़रूरी डॉक्यूमेंट है, इसलिए आप इस बात का ध्यान जरूर रखें कि आप Pan Card को किसी गलत व्यक्ति के हाथ में ना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी Pan Card से जुड़ी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा बनाई गई यह वीडियो अच्छी लगी होगी और इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए ज़रूरी होगी। और दोस्तों, अगर आप ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोस देखना चाहते हैं तो ऐसे में आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।